क्या सदैव जीवित रहना संभव है? मनुष्य ने हमेशा अमरता का सपना देखा है। बहरहाल, इंसानों के लिए अमरता का सपना सिर्फ एक सपना ही बनकर रह गया है, जबकि मनुष्यों का जीवन काल सौ वर्ष तक होता है। यह अन्य जानवरों की सैकड़ों और सहस्राब्दियों की तुलना में समय का एक अंश मात्र है और कुछ प्राणी उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा या उलट भी सकते हैं। ऐसा ही एक जानवर है jellyfish. उनमें लगभग पंचानवे से अट्ठानबे प्रतिशत पानी होता है और उनकी कोई आंख, कान, मुंह, हृदय या मस्तिष्क नहीं होता है और ना ही कोई हड्डियां। उन्हें हृदय या फेफड़ों की आवश्यकता नहीं होती क्योंकि उनकी त्वचा इतनी पतली होती है कि ऑक्सीजन उनके शरीर में आसानी से प्रवेश कर सकती है। उन्हें मस्तिष्क और आंखों की भी आवश्यकता नहीं होती है क्योंकि उनके प्रत्येक स्पर्शक पर तंत्रिकाओं का एक समूह होता है जो स्पर्श और तापमान और प्रकाश के प्रति संवेदनशील कोशिकाओं जैसी चीजों का पता लगाता है। इसके बाद jellyfish इन उत्तेजनाओं पर एक प्रतिवर्त की तरह प्रतिक्रिया करती है और उसी के अनुसार खुद को उन्मुख करती है। jellyfish मांसाहारी होती हैं और प्लवक, पानी में रहने वाले छोटे जीव, छोटी मछलियां, क्रस्टेशियंस और कभी-कभी अन्य jellyfish प्रजातियों को खाती हैं। पृथ्वी पर अमर जानवर jellyfish है और आजीवन जीवित रहने वाली प्रजाति का नाम Turritopsis dohrnii है। वास्तव में अपने जीवन चक्र को उलट सकता है। इसे अमर jellyfish की संज्ञा दी गई है। यह जानवर लगभग चार दशमलव पांच मिलीमीटर चौड़ा और लंबा है, जो संभवतः इसे आपकी छोटी उंगली के नाखून से भी छोटा बनाता है। Turritopsis dohrnii का अमर जीवन चक्र यौन प्रजनन में शुक्राणु अंडों को निषेचित करता है, जिसके बाद अंडा विकसित होता है। jellyfish लार्वा के रूप में फूटती है, जिसे प्लैनुला कहा जाता है, और अपने आप तैरकर बाहर आ जाती है। कुछ दिनों के बाद यह जीवन चक्र के अगले चरण का समय है और प्लैनुला लार्वा समुद्र तल पर गिर जाते हैं और खुद को एक चट्टान से जोड़ लेते हैं। फिर वे पॉलिप्स की एक बेलनाकार कॉलोनी में बदल जाते हैं, जो स्पॉनिंग के माध्यम से आनुवंशिक रूप से समान मुक्त तैराकी मेडुसे की मूल हाइड्रॉइड कॉलोनी बन जाती है। कुछ ही हफ्तों में संतानें वयस्क हो जाती हैं। एक वयस्क jellyfish को मेडुसा के रूप में जाना जाता है। जानवरों के रूप में वे जीवन और मृत्यु के चक्र के अधीन हैं। हालांकि एक प्रजाति को नियम को मोड़ने के लिए जाना जाता है, यानी Turritopsis dohrnii, जब इस प्रजाति का मेडुसा शारीरिक रूप से क्षतिग्रस्त हो जाता है या भुखमरी जैसे तनाव का अनुभव करता है, तो मरने के बजाय यह अपने आप में सिकुड़ जाता है, अपने जाल को फिर से अवशोषित कर लेता है और तैरने की क्षमता खो देता है। फिर यह बूंद जैसी पुटी के रूप में समुद्र तल पर जम जाता है। अगले 24 से 36 घंटों में यह बूंद एक नए polyp में विकसित हो जाती है। jellyfish का पिछला जीवन चरण और परिपक्व होने के बाद मेडुसा फूट जाता है। इस जीवन चक्र के उलटफेर को दोहराया जा सकता है और सही परिस्थितियों में यह हो सकता है कि ये jellyfish बुढ़ापे में कभी नहीं मरेंगी। jellyfish के बारे में आश्चर्यजनक तथ्य।
jellyfish सबसे पुराना बहु अंग वाला जानवर है जो 700 मिलियन वर्षों से अधिक समय से समुद्र में घूम रहा है। jellyfish दुनिया भर के हर महासागर में पाई जाती हैं और तटीय क्षेत्रों में रहना पसंद करती हैं। कुछ jellyfish मनुष्यों के लिए हानिरहित हैं, लेकिन अन्य में जहर होता है जो बहुत घातक हो सकता है। बॉक्स jellyfish ग्रह पर सबसे विषैले जानवरों में से एक है। यद्यपि एंटीवेनम और उपलब्ध उपचारों के कारण मौतें दुर्लभ हैं, एक बॉक्स jellyfish के डंक से दिल का दौरा पड़ने और पांच मिनट के भीतर मृत्यु होने की संभावना है। jellyfish के एक समूह को ब्लूम और कभी-कभी अनौपचारिक रूप से स्मैक कहा जाता है।